ये देखो भाई, ये होता है, देखो मैंने बोला ना महारथी, बड़े बड़े महारथी, ये देखो। <laughs> भाई मतलब लाइव डेमो देख लिया मैंने, तो मैं बात ही कर रहा था और यहाँ पे लाइव डेमो मुझे देखने को मिल गया। आप देखो थोड़े टाइम के बाद में इसमें फल आने लग जाएगा, ये देखो। आप मुझे कमेंट करके बताना भाई मुझे कौन सा लेना चाहिए। हेलो हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है हमारे farmer choice के एक और जबरदस्त व्लॉग में। दोस्तों मेरा नाम है राम परमार और पीछे देख रहे हैं हमारे गिर गायों का फार्म। भाई इतने दिन हो गए, आप सोच रहे होंगे व्लॉग क्यों नहीं आ रहे। बताऊं आपको सारी चीजें भाई क्यों व्लॉग नहीं आ रहे हैं और क्या दिक्कत हो रही है अभी। यहाँ पे आप देखो ये वाली गाय है ना अपनी लीला, ये आज भाई इस साइड घूम रही है। आप देखो यहाँ पे इसकी व्यवस्था हमने यहीं कर रखी है, इसका हरा चारा हमने यहीं डाल रखा है और भाई ये आराम से यहाँ पर घूमती, इसके बछड़े के पास में भी जाती है। इसका बछड़ा कहाँ पे कहाँ पे है अभी, अभी इस साइड से आई है ये गाय, आप देखो, और घूमने लग गई। इतनी खास दौड़ती नहीं है पर हाँ चल पा रही है, अच्छे से चल पा रही है। और ये देखो इसका बछड़ा ये रहा है यहाँ पे, जो कि भाई बहुत ही ज़्यादा शैतान है, बहुत ज़्यादा मस्ती करता है, इधर से उधर इधर से उधर हमेशा। आप देखो। और यहाँ पे तो बाकी अपने बछड़े और बछड़िया का हमेशा आराम चलता ही रहता है और अपना बगलीनो हमेशा खाने में व्यस्त रहता ही रहता है, वो देखो। और भाई है ना अभी यहाँ पे हमने बछड़ों के लिए है ना मसूर का भूसा डाल रखा है इसके अंदर, आप देखो ये मसूर का भूसा हमने इसके अंदर डाल रखा है। अभी चलेंगे गौशाला के अंदर भी, आपको सारी चीज़ें बताएंगे क्या चल रहा है, और एक और नया भूसा आया उसके बारे में भी आपको बताएंगे, वो अपने खेत से ही हमने निकाल के लाए हैं वो भी आपको बताऊंगा। सबसे पहले ये बताता हूँ भाई इतने दिनों से व्लॉग क्यों नहीं आ रहे हैं, सबसे मेन सवाल तो यही आपके मन में होगा। मैं आपको बताता हूँ क्या दिक्कत हुई है। आ, फ़ोन में दिक्कत आ गई है मेरे फ़ोन में क्या दिक्कत आई है मैं आपको शेयर करता हूँ। मैंने अपना ये आईफोन को लिए हुए लगभग मुझे अच्छा खासा टाइम हो गया, 2022 फरवरी के महीने में 3 तारीख को मैंने अपना ये I Phone 13 लिया था। आ, उसके बाद तो क्वालिटी में बहुत इम्प्रूवमेंट आया, पर अभी इसमें क्या दिक्कत आ रही है पता है? इसमें सबसे बड़ी दिक्कत आ रही है यार बैटरी की। बैटरी बहुत जल्दी ड्रेन हो रही है, मतलब एकदम ख़त्म हो जाती है, चार्ज करो ख़त्म। दूसरी ये हीट इतना ज़्यादा कर रहा है ना, गर्मी के टाइम पे आप इससे व्लॉग तो बना ही नहीं सकते। <laughs> अभी मैं पता नहीं कैसे बना रहा हूँ, मुझे खुद को नहीं पता है। एक तो इसे यूज़ मत करो जब व्लॉग बनाओगे, एक घंटे तक इसको बिल्कुल चिल्ड होने दो, बिल्कुल। अब चिल्ड हो जाए उसके बाद फिर आप इससे दूसरा काम कर सकते हो। उसके बाद में अभी है ना कुछ टाइम पहले हम बिना माइक के वीडियो बना रहे थे तो आपको आवाज़ बहुत अल-, अलग से अजीब सी आती होगी क्योंकि हवाएं चलती है। तो फिर मैं क्या अपना माइक कनेक्ट करके वीडियो बनाने लग गया। अब भाई जब भी मैं इसे माइक कनेक्ट करता हूँ ना तो इसके सॉकेट में एक रिसीवर लगता है, तो वो रिसीवर भाई बहुत बार कनेक्ट नहीं हो पाता है सॉकेट में सही से, तो भाई ये वाली आवाज़ फ़ोन में रिकॉर्ड ही नहीं होती। भाई इतनी ज़्यादा समस्या आ रही है ना, मेरे बहुत सारे व्लॉग तो ऐसे ही चले गए कि जिनमें आवाज़ ही नहीं आ रही है, दिक्कत ही दिक्कत हो गई, मतलब बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रही। तो भाई अब मैंने भी सोचा है कि यार क्या करूँ क्या करूँ, तो मुझे भी अपना फ़ोन अब चेंज करना पड़ेगा। देखता हूँ देखो, और आपको भी बताऊँगा मैं कौन सा फ़ोन लूँगा और कब लूँगा आपको बताऊँगा। देखो अभी मुझे अर्जेंट इस फ़ोन को आ, करना पड़ेगा, मतलब नया फ़ोन मुझे अब परचेस करना पड़ेगा, होने वाला है अच्छा खासा खर्चा। चलो भाई अभी आज बात करते हैं अब गौशाला में कि यहाँ पे क्या चल रहा है। देखो सबसे पहले तो आज अपनी राधिका हीट पे आई हुई है, फिर से हीट पे आ गई है और अपने बुल से क्रॉस भी हो गई है। अब फिर से पता नहीं ये साइकिल कितने दिन में चेंज होगी। और यहाँ पे अगर बात करें ना तो मैं आपको बताता हूँ, हम जैसे मैंने आपको बताया ना कि हमने भूसा डलवाया एक दूसरा वाला, वो मैं आपको बताने वाला हूँ कौन सा भूसा हमने इसके अंदर अभी डलवाया। तो ये है चने का भूसा, आप देखो ये देखो, तो इसे है ना गायें आप देख लो बहुत अच्छे से खाती है। ये भी भूसा बहुत अच्छा रहता है और इसमें भी मतलब ऐसा कहते हैं ना हल्का नहीं है, बहुत हेवी रहता है, तो गायें अच्छे से खाती है। और इसमें थोड़ा सा खारपन रहता है क्योंकि ये चने का भूसा है तो थोड़ा सा खा, खारा खारा ऐसा लगता है। यहाँ पे आप देखो ट्राली हमने यहीं बाहर ही कर दी क्योंकि अंदर तो अब जगह है नहीं, तो अंदर तो हमें उससे उससे ही डालना पड़ेगा, मशीन से ही भरना पड़ेगा पूरा ऊपर। आप देखो ये भी इसके अंदर मिक्स हो जाएगा, ये अपने खेत के ही थे। आप देखो ये देखो गुन्नू खा रही है, ये देखो अच्छा है और खेत का है। सबसे बड़ी बात तो वो है कि अपने खेत का ही है, तो ये तो अब हमें परचेज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ी, अपने खेत से ही सीधा यहाँ पे डल गया। नहीं तो आज के टाइम पे इसका भी मतलब मसूर का भूसा हमने परचेज़ किया था तो मुझे पता चल गया कि कितना रेट है। भाई मैं यहाँ पे आया और यहाँ पे देख रहा हूँ यहाँ अंदर क्या है, घोंसला बन रहा है क्या? नहीं भाई कुछ नहीं है, कुछ नहीं कुछ नहीं कुछ नहीं है। शायद हो सकता तैयारी हो बनाने की। वैसे यहाँ पे गिलोरियों ने पूरी काट के आप देखो कैसी कर दी बिल्कुल। वहाँ पे भी एक घोंसला है वहाँ पे, जहाँ पे आपको दिख रहा है ना, वहाँ पे है। अंदर भी दिन भर अंदर अंदर दौड़ती रहती है वो, तो उन्होंने उनके मन पड़े जहाँ से उन्होंने काट दिए। और देखो भाई यहाँ पे ये बगुला घूम रहा है, आप देखो भाई ये गौशाला के अंदर क्यों घूमता है पता है आपको? देखो भाई कैसे देख रहा है वो मुझे, देखो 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 बगुला भाई ये चीचड़ खाने के लिए आता है गौशाला के अंदर। आज बछड़ों की सारी साफ सफाई कर दे क्योंकि बछड़े सारे के सारे आराम कर रहे हैं ना। ये देखो भाई, और ये है ना जब अपनी गाय चरने के लिए जाती है ना तब तो ढेर सारे आ जाते हैं, ढेर सारे वहाँ पे। और बारिश के टाइम पे तो बहुत ज़्यादा ही रहते हैं। बगली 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 आजा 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 आजा। बगली नो तो नहीं आएगा भाई, वो तो खाने में व्यस्त है बिल्कुल, क्योंकि उधर मसूर का डाल रखा है और इधर चने का डाल रखा है। <laughs> तो सबके सब वो तो बिल्कुल खाने में व्यस्त है। और इधर भाई देखो सुरभि आ चुकी है। सुरभि क्या हुआ, आजा। हम्म सुरभि की हमेशा इच्छा रहती है कि मैं इस वाले पार्ट में चली जाऊं, क्योंकि बछड़ियों की इच्छा रहती है यार इन छोटे बछड़ियों के साथ में रहने की, क्योंकि इन्हें यहाँ पे मतलब एक कहते हैं ना कि इन्हें इस इस वाले पार्ट में बिल्कुल भी डर नहीं रहता है, किसी बात का डर नहीं। एक दिन आपको पता ही होगा बगली नो आ गया था वहाँ पे गायों के साथ चरने के लिए अकेला, तब कैसा गायों ने डराया था ऐसे, क्योंकि उस बार ये पहली बार बड़ी गायों के साथ में आया था और यहाँ पे बछड़ों के साथ में रहता है, तो उससे बड़ा तो कोई है ही नहीं उस वाले शेड में, तो वो भाई बिल्कुल राजा की तरह रहता है। पर जब वो राजा <laughs> इस वाले पार्ट में आएगा तब उसे बहुत सारे बड़े बड़े महारथी मिलेंगे। यहाँ पे आप देखो, जो कि है ना उठा के बाउंड्री से बाहर डाल देते हैं भाई, ऐसे ऐसे हैं। जी हाँ दोस्तों, हमारा जो ये नए वाला नंदी है ना, इतना ज़्यादा खतरनाक है। वैसे हमें तो बिल्कुल नहीं मारता और कभी भी नहीं मारा, मतलब ना किसी काम करने वालों को मारा, ना मेरे मेरे पापा या मुझे मारा, पर भाई गायों को ये धक्का देता है। और मुझे तो ऐसा ही लग रहा है ना कि जो लीला है उसको भी धक्का इसी ने दिया होगा, क्योंकि ये काम इसी का हो सकता है। ये अपने मन चाहे जो काम करे। इस वाली गमान को भी इसने गिरा दिया था, जहाँ अपनी गायें चारा खाती है ना, ये वाली नान, इस इसने ही गिराया था, मेरे सामने गिराया था। उसके बाद में उस उस वाली गाय को इसने मारा था। और एक बार तो राधिका को भी इसने उठा के, मतलब गिरी नहीं राधिका, पर बहुत उधर चली गई थी, गिरने की तैयारी में थी। तो ये गायों को पता नहीं डराता है या पता नहीं क्या ही करता है, ये मारता तो नहीं है, पर शायद हो सकता है कि इसका थोड़ा सा ऐसा करना गायों के लिए और हमारे लिए बहुत भारी पड़ जाता है भाई, क्योंकि इसको तो पता ही नहीं चलता कि ये कितना फोर्स लगा रहा है। ये देखो भाई <laughs> इसको क्या दिक्कत हो रही है। अच्छा यहाँ पे इसे बैठना है भाई, बैठने के लिए भी उठा रही है यार वो। अब भाई ये बैठेगी क्या यहाँ पे, जगह देख रही है बैठने के लिए। हम्म देखो कितना कितना कितनी रिसर्च करती है वो, कहाँ पे क्या है कहाँ पे क्या है, और भाई फिर बैठती है। ये देखो भाई, ये होता है, देखो मैंने बोला ना महारथी, बड़े बड़े महारथी, ये देखो <laughs> भाई, मतलब लाइव डेमो देख लिया मैंने तो, मैं बात ही कर रहा था और यहाँ पे लाइव डेमो मुझे देखने को मिल गया कि देखो ऐसे ऐसे इतनी बड़ी बड़ी गायों को ऐसे ऐसे डरा देते हैं आप देखो, ये देखो, और वो तो आराम से खड़ी हो गई भाई, ऐसा रहता है यार। देखो कैसा आराम कर रही है यार वो भाई, बहुत डराती है यार अपनी गायों को ये भी यार। और यहाँ पे आप राधिका को देख लो, हम्म राधी, राधिका, राधिका, ये देखो। और यहाँ पे अपने हाथी, और यहाँ पे आप देखो दो अपनी शानदार गाय और बछड़ी यहाँ पे दोनों साथ में बैठी हुई है। और है ना यहाँ पे अभी आप देखो ना इतनी ज़्यादा गर्मी है ना, उसके बाद भी यहाँ पे अभी हमने कोई भी नेट नहीं लगाई, क्योंकि यहाँ पे आप देखो यहाँ यहाँ तक छाँव आ रही है, अपने नीम की छाँव यहाँ यहाँ तक आने लगी, क्योंकि नीम अब काफ़ी बड़ा हो गया है। तो ये इतनी इतनी बाउंड्री में यहाँ यहाँ तक कवर होता है, ये देखो ऐसे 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 करके पूरी ये वाली बाउंड्री अभी नीम कर लेता है। और सारी गायें तो एक साथ में आती नहीं है बैठने के लिए, कुछ कुछ गायें आ रही है, कुछ कुछ गायें खड़ी हो रही है, कुछ कुछ खा रही है, बाकी बछड़ियाँ सारी उधर के उधर है, आप देख लो सबके सब उधर है। और वहाँ पे भी अभी जगह होने लगी है तो दो तीन गायें वहाँ पे भी आराम से खड़ी हो सकती है। तो ऐसा अभी चल रहा है। तो अभी मुझे लगता नहीं है कि यहाँ पे हमें कुछ बांधने की अभी ज़रूरत है, बाद में हो सकता है कि पड़े। पर अभी तो आप देखो नीम बहुत अच्छे से खिल गया है, आप देखो इसमें भी अभी आप देखो थोड़े टाइम के बाद में इसमें फल आने लग जाएगा, ये देखो।
है ना। ये देखो ये फल की तैयारी हो रही है, आप देखो यहाँ पे, और नए पत्ते तो आ चुके हैं, थोड़े टाइम के बाद फल भी आ जाएंगे अपने नीम पे, जिसे हम मा-, मालवा में लिम्बोड़ी बोलते हैं। आपके यहाँ क्या बोलते हैं मुझे कमेंट में बताना। और अभी आप देखो राधिका तो अभी आज हो चुकी है, अब फिर से देखते हैं देखो क्या होता है। और इस बार तो मुझे लग रहा है कि सारी साइकिल बिगड़ चुकी है, मतलब बहुत ज़्यादा हम लेट हो चुके हैं, अब पता नहीं कब तक होगा। और यहाँ पे ये बगुला अभी तक है भाई, अभी तक नहीं जा रहा है भाई <laughs> अभी तक यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे ना सारे बछड़े आराम कर रहे हैं, तो वो भी भाई आराम से घूम घूम घाम के बिल्कुल यहाँ पे आप देखो आराम से बैठा रहता है। और भाई बगली बगली आजा आजा बगली आजा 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 भाई बगली आजा आजा बगली भाई। हाँ <laughs> ऐसा कभी हो नहीं सकता कि मैं इसे बुलाऊं और ये ना आए, थोड़ा टाइम लेता है पर भाई आ जाता है, बहुत ज़्यादा समझदार है। हम्म बगली हम्म भाई ये देखो। और अभी तो हवाएं भी बहुत अच्छी चल रही है, और आज तो टेम्परेचर भी कम है क्योंकि बादल हो रहे हैं। और यहाँ पे ये गाय देखो भाई, ये तो आराम से घूम रही है, इसको कोई लोट नहीं है, आराम से घूमो फिरो और यहाँ पे खाना पीना है, आराम से बैठो और फिर करो भाई। अब है ना, अब देखते हैं, देखो अब फ़ोन का थोड़ा सा कुछ दिक्कत हुआ है, अब आप मुझे कमेंट करके बताना भाई मुझे कौन सा फ़ोन लेना चाहिए। इस वाले फ़ोन में बहुत ज़्यादा दिक्कत आ रही है, इसकी वजह से व्लॉग भी हमारे नहीं बन पा रहे हैं टाइम पे। तो आप कमेंट करके बताना मैं कौन सा फ़ोन लूँ और फ़ोन लेते समय व्लॉग बनाऊँ या नहीं बनाऊँ यार भाई, वो भी मुझे थोड़ा सा शेयर करना, क्योंकि मैं लोकल में यहाँ पे फ़ोन लूँगा तो पता नहीं क्या ही होगा, क्योंकि मैंने कभी अपने लोकल, अ, मार्केट में जाके व्लॉग नहीं बनाए। वैसे अपन थोड़े बहुत व्लॉग्स बनाते हैं पर इतना ओपनली और इतना वो नहीं था। पहले तो हम वीडियोस ही बनाते थे, पर अभी व्लॉग पे शिफ्ट हुए हैं तो काफ़ी मज़े आते हैं यार वैसे व्लॉग बनाने में, क्योंकि जब आप व्लॉग बनाते हो ना तब सब लोग आपको देखते हैं भाई कि क्या कर रहे हैं, और उस समय अगर आप घबराते हो ना तो फिर एक अलग ही ऑडियंस को ऐसा लगता है कि अरे यार नहीं। और जब आप इतनी सारी भीड़ भाड़ में आ, इतने खुल के व्लॉग बनाते हो ना तो भाई देखने वाले को भी काफ़ी मज़े आते हैं। तो मैं, मैं भी यही कोशिश करूँगा कि बिल्कुल भी ना घबराऊँ और बिल्कुल भी कोई टेंशन नहीं, और आराम से अपना व्लॉग बना रहा हूँ, लोग देख रहे हैं मुझे देखने तो कोई दिक्कत नहीं है, अपने लोकल में ही है, कोई दिक्कत नहीं है। चलो भाई अब देखते हैं, और आप कमेंट करके बताना भाई कि कौन सा फ़ोन मुझे लेना चाहिए और कब तक लेना चाहिए, आप बताओ, क्योंकि अभी तो मेरे हिसाब से जल्दी लेना पड़ेगा। और भाई ऐसे इंटरेस्टिंग व्लॉग अगर आपको देखने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, पास वाली घंटी दबाएं। मैं मिलता हूँ हमारे अगले व्लॉग में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।